Hello students, welcome to Shiv Shankar GK GS. Shiv Shankar GK GS में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था पीएम और पीएमडी एग्जाम पारामेडिकल प्रवेश परीक्षा 2021 का जीके का समान ज्ञान। आज आपका नौवां क्लास है, सौर मंडल से संबंधित क्वेश्चन होगा। पिछले आठ क्लास का वीडियो नहीं देखे तो ऊपर कोना में गोलाई का बटन है, वहाँ पे क्लिक करके आप पिछले क्लास का वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना झुकी है? तो राइट आंसर होता है आपका तेईस दशमलव तीन जीरो। उसके बाद अगला क्वेश्चन का आता है, सौर मंडल का एकमात्र ग्रह जिस पर जीवन है, वो सौर मंडल का कौन सा ग्रह है जिस पर जीवन है? तो वह है आपका आंसर पृथ्वी। अगला क्वेश्चन कहता है आपको कि सौर मंडल के बड़े ग्रहों में पृथ्वी का स्थान कौन सा है? पूरे सौर मंडल में बड़े ग्रह में पृथ्वी का कौन सा स्थान है? पांचवा। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है पृथ्वी का विषुवतीय व्यास कितना है? तो इसका आंसर हो जाएगा कि बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर किस दिशा में घूमती है? तो पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब दिशा में घूमती है। आंसर हो जाएगा पश्चिम से पूरब। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है कि पृथ्वी अपनी धुरी का चक्कर किस रफ्तार से और कितने समय में पूरा करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 1610 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 23 घंटे छप्पन मिनट 4 सेकंड में पूरा करती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है कि पृथ्वी की किस गति के से दिन और रात होता है? तो पृथ्वी के घूर्णन गति से दिन और रात होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है पृथ्वी की किस गति से साल बनते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा परिक्रमण, यानी पृथ्वी के परिक्रमण से साल बनते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है सूर्य की परिक्रमा करने में पृथ्वी को कितना समय लगता है? इसका आंसर हो जाएगा कि सूर्य की परिक्रमा करने में पृथ्वी को तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकेंड यानी तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे लगते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा करने में लगे वक्त को क्या कहते हैं? तो पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा लग, करने में लगे वक्त को सौर वर्ष कहा जाता है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक सौर वर्ष या कैलेंडर वर्ष में कितना समय बढ़ जाता है? प्रत्येक सौर वर्ष और सौर वर्ष और कैलेंडर वर्ष में छः घंटे का समय बढ़ जाता है, तो राइट आंसर छः घंटा। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, आकार और बनावट की दृष्टि से पृथ्वी किस ग्रह के समान है? तो आकार और बनावट की दृष्टि से पृथ्वी जो है ना शुक्र ग्रह के समान है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा शुक्र। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, पृथ्वी को नीला ग्रह किस कारण से कहा जाता है? तो आपको पता है कि पृथ्वी पर पानी की मात्रा है जिसके कारण अत्यधिक मात्रा है, जिसके कारण बोलते हैं कि पानी की उपस्थिति के कारण पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है, सूर्य के बाद पृथ्वी का सबसे निकट का तारा कौन सा है? तो सूर्य के बाद पृथ्वी का जो सबसे निकट तारा है वो है आपका प्रॉक्सिमा सेंचुरी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है? तो सबको पता है कि पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह जो है चंद्रमा है, आंसर चंद्रमा। उसके बाद अगला क्वेश्चन, चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान कहलाता है। तो चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति के अध्ययन जो करने वाला विज्ञान होता है उसको सेनोनोलॉजी कहते हैं, सेनेनोलॉजी। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, चंद्रमा पर धूल के मैदान को क्या कहते हैं? तो चंद्रमा पर जो धूल का मैदान होता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको शांति सागर कहा जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, जीवाश्म ग्रह किसे कहा जाता है? तो इस जीवाश्म ग्रह बोला जाता है, सबको पता है कि जीवाश्म ग्रह जो है चंद्रमा को ग्रह कहा जाता है। और चंद्रमा जो है किसकी रोशनी से चमकता है? तो चंद्रमा आपको पता है कि जब सूर्य दिन में होता है तो रात में चंद्रमा चमकता है, तो सूर्य की रोशनी से, तो राइट आंसर सूर्य। तो स्टूडेंट्स इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, पीएम और पीएमडी एग्जाम 2021 के लिए क्वेश्चन पूरा इंपॉर्टेंट है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।